तो जय हिंद दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक होंगे और घर में सेफ होंगे। ये वीडियो डराने के लिए नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखना। इसमें मैंने ये बताया कि बहुत से लोग कहते हैं कि जिम वालों को कोरोना नहीं हो सकता, तो वीडियो लास्ट तक देखना। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो बहुत से लोग कहते थे कि हम जिम करते हैं, जिम का वर्कआउट करते हैं, हम हेल्दी खाना खाते हैं, हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है तो हमें कोरोना नहीं होगा, या हम कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट करते हैं हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो चुकी है कि हमें कोरोना नहीं होगा। तो ये सारी बातें गलत हैं। आपको एक बात बताता हूँ, हमारे world class body builder jagdish lad, उनकी कोरोना की वजह से डेथ हो चुकी है। उनको कोरोना था, उन्होंने अपना हॉस्पिटल में ही दम तोड़ दिया। वो इतने अच्छे बॉडी बिल्डर थे, इतनी अच्छी फिजिक थी, अगर उनको कोरोना होकर उनकी डेथ हो सकती है, क्या वो वर्कआउट नहीं करते थे? क्या वो हेल्दी खाना नहीं खाते थे? फिर भी उनको कोरोना हुआ। उनकी उम्र सिर्फ चौंतीस साल थी, फिर भी उनको कोरोना हुआ, जिनकी वजह से उनकी डेथ हो गई। तो आप इस चीज़ को हल्के में ना लीजिए, क्योंकि बहुत से लोग बोल रहे हैं कि जिम बंद कर दी, जिम में तो जाके एक्सरसाइज करके हम फिट ही होते हैं। तो इससे आगे मैं एक क्लिप जोड़ रहा हूँ, वो क्लिप ज़रूर देख लीजिए।
हाँ, फिर मेरी वजह से फैमिली, मेरे मॉम डैड, वाइफ, बच्चे, वो लोग टेंशन में आ गए। मैं यही बोलना चाहूँगा, लोगों ने कहा है कि नेचुरल को हो सकता है, नेचुरल अननेचुरल इसमें कुछ नहीं है, ये किसी को भी हो सकता है। हाँ, कि जिम जाने से कोरोना होगा, मुझे जिम जाने से ही हुआ, क्योंकि इतने लोग आते, पता नहीं किसको क्या है। मैं और कहीं नहीं जाता।
तो जैसे कि आपने इस क्लिप में देखा, इन्होंने क्या बताया कि ये सिर्फ जिम जाते थे और कहीं भी नहीं जाते थे, इनको कोरोना जिम से हुआ है। तो आपको किसी को नहीं पता कि कौन कैसी बीमारी लेके कैसे आता है और आपको कैसे किधर से वो बीमारी लग जाएगी। ये चीज़ आप ध्यान रखिए। अगर आप अपने आप को आप खुद सेफ रख सकते हैं, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ आपको क्या करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपको अगर बुखार आ रहा है या खांसी हो रही है, कुछ भी हो रहा है, तो आप आप घर में अपने आप को सेल्फ आइसोलेट कर लीजिए। इससे ये होगा कि आप अपने आप को भी सेफ रखोगे और दूसरों को भी सेफ रखोगे। बाकी मेन चीज़ बात बताऊँ आप, क्योंकि ये जो सेकंड वेव है कोरोना की, इसमें जो कोरोना है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम दो से या तीन दिन पे लंग्स पे अटैक कर देता है। तो आपको लगता है कि अगर आपको बुखार है या खांसी या कुछ भी, अगर कुछ भी सिम्टम्स आपको लगते हैं, तो आप अपने आप को सेल्फ आइसोलेट करिए और अपने फैमिली डॉक्टर से बात कीजिए और जो भी हो आप दवाई चालू कर दीजिए। आप फर्स्ट डे से इसको हल्के में मत लीजिए। फर्स्ट डे में अगर आप सही से दवाई या ट्रीटमेंट वगैरह लेने लगोगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आप जल्दी ठीक हो जाओगे और आप अपने आप को भी सेफ रखोगे और दूसरे को भी सेफ रखोगे। और मेन चीज़ ये, अगर आपको बाहर जाना है तो मास्क का ज़रूर उपयोग करें। मास्क बिना मास्क लगाए कहीं भी मत जाना बाहर। और जाना जब है जब आपको बहुत ज़रूरी काम हो तभी जाना, वरना बाहर मत जाना, क्योंकि आपकी सेफ्टी आपके खुद के हाथ है, आपके घर वालों की सेफ्टी आपके खुद के हाथ में है। मैं लास्ट में यही बोलना चाहता हूँ, अगर आप इस कोरोना से बचना चाहते हैं तो अपने आप को सेफ रखिए, कहीं भी जाए मास्क लगा के रखिए। और मैंने कल मैं एक न्यूज़ देख रहा था, न्यूज़ में एक बहुत अच्छी बात बोली थी कि जिसके घर से अगर कोई चला गया उसके लिए ये महामारी है, और जिसके घर में अगर ये बंदा किसी को कोरोना लग के अगर वो ठीक हो गया उसके लिए सिर्फ बीमारी है, और जिसको अगर अभी तक नहीं हुआ है तो उसके लिए सिर्फ ये एक चेतावनी है। तो मैं इस वीडियो से आपको यही बताना चाहता हूँ, अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर मैं जिम करता हूँ या कोई भी स्पोर्ट्स करता हूँ मेरी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है मुझे कोरोना नहीं होगा, तो ये सारी बातें गलत हैं। इसलिए आपको अपना ध्यान रखना है, अपने घर वालों का ध्यान रखना है और अपनी पूरी सेफ्टी रखनी है। ये नहीं कि आप बिना मास्क लगाए कहीं भी जा रहे हैं। तो बाद में लास्ट में ये बोलना चाहता हूँ, तो इससे पूरा साफ है कोरोना किसी को भी हो सकता है, चाहे वो जिम वाला हो, चाहे वो एथलीट हो या कोई भी स्पोर्ट्स करता हो, ये कोरोना हर किसी को हो सकता है।